voltage and current at any point on a transmission line जैसे कि हम last topic में हमने एक डाइगनाम किया था input impedance of transmission line में जो terminated है किसी भी load impedance याई जडार पे तो देखिए हम इसमें voltage और current करेंगे किस line के किसी भी point पे transmission line के point पे कि वो क्या होगा last topic में हमने voltage और current के कुछ equations निकाल ली थी V is equal to the Vs coshpx minus Isz0 sinhpx के और I is equal to the Is coshpx minus Vs upon Z0 sinhpx के यहीं निकाली थी हमने दो equations अब इसको ही लेके हम आगे चलेंगे इसमें क्या है कि हम अगर हमारे expression में Is यानि source current involved है तो हम उसे determine कर सकते हैं अगर Zs यानकी जो source impedance है यह अगर given है उस time में देखिए अब इन्ही equations को लेके जो general equations हैं हम आगे चलेंगे क्या होता है कि जब भी हमारा Is अगर हमें expression में Is involved है तो हम उसे determine कर सकते हैं अगरा source impedance Zs given होता है और Is यानि source current is equal to होता है वियर सपों Zs की यानि source voltage अपॉन source impedance इसी के equal होगा last topic में हमने Zs की value calculate की थी Zs is equal to Zs की जगा में हमने यह equation put कर दी तो इस equation को हम इस तरह से लिख सकते हैं Vs upon Znaught ठीक है Vs upon Znaught is equal to यह वाली equation ऊपर चली जाएगी Znaught cos hpl plus Zr sin hpl और यह नीचे आ जाएगी ठीक है ऐसे आजाएगी यह equation अब यह equation आई है Is की इस equation को हम यहाँ पर जो voltage है हमारी जो हमने last topic से चल रही है इस में put करेंगे Is की जगह पर तो Is की जगहां पर हमें put करेंगे तो V is equal to Vs cos hpx minus Znaught sin hpx और Is की जगहां यह वरी जो equation है यह equation हम put कर देंगे इसको put कर देंगे हमारे पास हम इसे solve करेंगे इस equation को क्या आएगा Vs cos hpx minus Znaught sin hpx Vs और Znaught को बहार आगे Vs upon Znaught यह बहार आगे रोनों इसके upon में ठीक है और बाकी equation as it is रही अब इसमें यह जो हमारे पासी question आएगे है इसका हम LCM लेंगे अगर हम इसका LCM लेंगे तो क्या आएगा Znaught cos hpx Znaught sin hpx यह ही है यहां पर यह देखिए वाली Vs i hpx Znaught cos hpn plus Zna sin hpn यह ही आएगा ठीक है अब इससे हमारे पास यह equation आ गई है अब अगे इसको solve करेंगे इसको solve करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा Vs को हमने यहां common ले लिया ठीक है अब देखिए यहां से और यह हमारा cos hpx है इसको हम अंदर multiply कर देंगे तो Vs यहां पर यह अंदर multiply हो गया यह इसको हमने बहार ही रखा common तो क्या cos hpx into z r cos hpl plus cos hpx into z naught sin hpl सेम ऐसे हैं Vs बहार ले लिया और इसको अंदर multiply कर दें sin hpx को z naught cos hpl से sin hpx को z r sin hpl से नीचे as it is रहा ठीक है यह equation हमारे पास आ गई है अब इसको again further solve करेंगे तो हमारे पास आएगा जो हमारा z r यानि z r cos hpl और cos hpx यानि यह minus और यह वाला z r sin hpx sin hpl इसको हम एक साइड ले लेंगे तो यह minus में आ जाएगा इधर आके तो इसको अलग ले लिया और z naught को और इसकी z naught को अलग ले लिया z naught cos hpx sin hpl यह plus में और यह minus यह इधर आएगा z naught sin hpx cos hpl तो यह यहाँ से बहारे लेगा यह equation as it is जाएगी और अब देखिए अब क्या करना है यहाँ पर यह एक formula बन गया है देखिए cos a cos b minus sin a sin b का और यह बन गया है cos a sin b minus sin a cos b का ठीक है न सेम यह formula हम apply करेंगे तो क्या होगा cos a cos b minus sin a sin b तो क्या होगा v s z dar cos hp l minus x आजाएगा यहाँ से और यहाँ सेम यहाँ पर apply करेंगे तो यहाँ पर आएगा हमारे पास z naught sin hp l minus x नीचे वाली equation as it is आजाएगी तो यह जो है यह हमारी voltage आई है जो कि हमने calculate करेंगे तो current की equation क्या थी यह वाली equation थी ठीक है ना इस equation जैसे voltage calculate की है वैसे ही current को calculate करेंगे और जब current को calculate करेंगे ठीक है जैसे i s को यहाँ पर i s की जिगा पूट करेंगे तो current calculate होगा तो जो current की हमारे पास value आएगी i s क्या था जो अभी अभी हमने गिया था v s upon z naught z naught cos hp l plus z r sin hp l upon z r cos hp l plus z naught sin hp l इसको हमने क्या इसमें put क कर देंगे और इसको जैसे हमने voltage को solve किया है तो हमारे पास current की evil value आएगी i s equal to v s upon z naught z naught cos hp l minus x plus z r sin hp l minus x upon z r cos hp l plus z naught sin hp l तो voltage और current हमारे पास दोनों आजाएगी जो की हमने calculate कर दी थी और यही हमारी voltage और current होती है any point on transmission line thank you इस वीडियो को देखने के लिए thank you और साथ अपडेटिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल learn and grow पर subscribe खर सकते हैंगे